हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के लिए पंद्रह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आया हूं जो प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो चलिए आप सभी लोगों को एक एक करके बताता हूं। लेकिन अगर आप सभी लोगों को इन प्रश्नों के आंसर पहले से पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। ए दैनिक गति के कारण, बी वार्षिक गति के कारण, सी छमाही गति के कारण, डी तिमाही गति के कारण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए दैनिक गति के कारण। क्वेश्चन नंबर टू, सबसे बड़ा ग्रह है। ए बृहस्पति, बी पृथ्वी, सी यूरेनस, डी शुक्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बृहस्पति। क्वेश्चन नंबर थ्री, सबसे छोटा ग्रह है। ए मंगल, बी शनि, सी बुध, डी नेपच्यून। सही आंसर इसका हो जाएगा सी बुध। क्वेश्चन नंबर फोर, अगुलहास धारा किस महासागर में बहती है? ए प्रशांत महासागर में, बी हिंद महासागर में, डी आर्कटिक महासागर में, डी अन्य। सही आंसर हो जाएगा बी हिंद महासागर में। क्वेश्चन नंबर फाइव, पृथ्वी का सबसे भीतरी वाला भाग क्रोड किसका बना होता है? ए तांबा और जस्ता, बी निकेल और तांबा, डी लोहा और जस्ता, डी लोहा और निकेल। सही आंसर हो जाएगा लोहा और निकेल। क्वेश्चन नंबर सिक्स, manganese के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, प्रथम देश कौन सा है? ए फ्रांस, बी रूसी संघ, सी कनाडा, डी संयुक्त राज्य अमेरिका।
सही आंसर हो जाएगा बी रूसी संघ। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नांकित में से कौन सा देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? A Brazil, B Bharat, C America, D चीन। सही आंसर हो जाएगा C America. Question number eight, इनमें से किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? A Osaka, B Tokyo, C Nagasaki, D Yokohama. सही आंसर हो जाएगा Osaka. Question number nine, Bharat के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? A Jawaharlal Nehru, B Rabindranath Tagore, C Bal Gangadhar Tilak, D Vyomesh Chandra Banerjee. सही आंसर हो जाएगा Bal Gangadhar Tilak. Question number ten, अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? A Lord Canning, B Neil Armstrong, C John Mathai, D अन्य। सही answer Lord Canning. Question number eleven, भारतीय भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? ए अक्षायिक संस्था, बी आर्य समाज ने, सी ब्रह्म समाज ने, डी अन्य ने। सही आंसर हो जाएगा आर्य समाज ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी है? ए नर्मदा, बी सिंधु नदी, सी कोसी, डी गोदावरी।
सही आंसर हो जाएगा A Narmada. Question number thirteen, investor protection fund किस संस्था ने स्थापित किया था? ए पूंजी मुद्दे ने, बी डी एफ ने, डी एल एफ ने, सी सेबी ने, डी अन्य ने। सही आंसर हो जाएगा सेबी ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कोंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान कहाँ स्थित है? ए केरल राज्य में, बी कर्नाटक राज्य में, सी तमिलनाडु राज्य में, डी चित्रपुरा राज्य में। सही आंसर हो जाएगा कर्नाटक राज्य में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? ए कावेरी नदी, बी गंडक नदी, सी दामोदर नदी पर, डी यमुना नदी पर। सही आंसर हो जाएगा सी दामोदर नदी पर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को इस वीडियो में दिए गए क्वेश्चन आंसर समझ आए होंगे, अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और हमारे प्रयास का हिस्सा बनिए।